शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिदिल खूंको चाहाँ हाईकन वाजिति जय हम बेगारी कुछ नो वेट्टा, देए, प्रश्राइब, प्रश्राइब, अब बेट जी, मैं आप फली नाश्टा लगा देता हूं, ठीकि बेटा, अब बेटा, आज आलो के पराठे बनाए तुमने, आपको पसंद है ना, आलो के पराठे, आज मैंने सुबा उठकी बना लिया था, इतना कहाल रखते है बेटा तुमेरा, अब आपका ख्याल नहीं र ख्याल रखोंगा, चली जल्दी से नाश्टा कर लेता है फिर वो सरीता अंटी के यह जाना है साथसंग के लिए नहीं तो फिर देर हो जाएगी असुन, मेरी शाल भी रख लेना हाँ, मैंने अल्रड़ी रख दिये ठीक, सरीता, आज साथसंग में कितना अच्छा लगाना अगली में फिर से सथसंग है कानपुर में गुरुजी का अच्छा हम जाने वाले है आपको और स्याम को भी आना हो तो बता दीजी नहीं आटी वो जाने का मन तो है पर क्या है कि अफिसमाड़िट का काम चल रहा है वैसे आपको जाना तो आप जा सती है अगली नहीं अब अगली बार जब गुरुजी आएंगे ना तब हम उनका सथसंग दो बारा सुन लेंगे ठीक है अच्छा अब मैं गाड़ी निकालतों आप तो बात करिया दो तक ठीक है कितना संस्कारी बेटा है आपका कितनी इज़त करता है आपकी दीदी ये तो बिल्कुल सही कहा है आपने इसके अषादी के बारे में किया सोचा है एक दो बार बात करनी चाहिथी तो कहता है मां जो हमें समझे हमारे पूजाiert की जो जो तो अस्या है उसको सम्झे ऐसी लड़की चाहिए अब इस दमाने में एसी लड़की आप सही मिलग की छोगगी सरिथा थैमारे स पूजा पार्ट में मन लगाने वाला अरे वा तु फिर मिलवाओना हमें क्या पता बगवान ने मेरे शाम के लिए इसी लड़की को बनाया हो हाँ जरूर दीदे है अरे बहन जी सरिता जी ने आपके परिवार की इतनी तारीफ की कि हम तुरंथ ही आगए जरा भी इंतजार नहीं किया यह अपने बहुत अच्छा किया भाई सब रिष्टे की बातों में देर होनी भी नहीं चाहिए अरे दीदी पहले स्याम उको तो बुलाई या अरे हाँ हाँ महमान आए थे ना तु चाय बना रहा है शाम बेटा चाय बन गई आजाओ जी जी शाम बेटा ये पूजा के माता पिता हैं पैर्चोग जुग जुग जीओ जितना सुना था उससे भी कई ज्यादा संस्कारी है आपका बेटा मुझे लगता है बच्चों को थोड़ी बात करने देना चाहिए अहां बिलकुल चांप बेटा पूजा को घर दिखाओ जी आई ये अई ये आपको चाय लीजिए नश्वी चाय लीजिए नाश्वी जी नाश्म पर ब्लीजिए आई ये आप इतना शर्मा क्यो रहे हैं ऐसी बात नहीं है वो क्या कि पहली बार किसी लड़की के इतने करीब खड़ा हो मैं नहीं है क्या बोल। दरजल मैंने कभी किसी लड़की से ऐसे बात तक नहीं किया तो तो क्याँ ग्याँ बहुत कि अपको चाय वनानी याती है? आप खाय का मैं तो खाना भी बना लेता हूं और घर काम कर लेता हूं अँण अँण चाय है मुझे भी टेंशन नहीं होगी मुझे ना जड़के काम करना बिल्कुल पसंद नहीं है पर पापा चाहते हैं कि मैं शादी करके सेटल हो जाओ जाओ बहुत परिशान रहते हैं वो बहुत रोक टोक करते हैं मुझ पर कि यहां मत जाओ वहां मत जाओ रात देर तक गर से बाहर मत रहो जादा पैसे मत खर्च करो तो मैं भी चाहते हूं कि शादी करके किसी दूसरे के अगर चली जाओंगी तो शायद इन रोग टोग से चुटकारा मिल जाएगा आप तो मुझ पर इतनी रोग टोग नहीं लगाएंगे ना नहीं बिल्कुल नहीं आप यहां एंगी अगर आती हैं आप तो तो आपका ख्याल रखना या आपका देख भाग करना अमारा एक करतब होंगा azis всё नहीं गेा आपका फैसे से तूम को घ्रिश किता है्वे को चाहरत है कि यह अद muli कि आ आपकाश सικά तूम मैं कुछंका हा तो दूम के एक जा दूमको चाहरत को इा नहीं आप एपका जुग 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 जीव पेटा, और अब जाओ, वहो तुमारा इंतजार कर रहे होगी. जी. पुजा जी, ये लीजे, मैंने आपके लिए गर्मा गर्म खाना बनाया है, खाई और बते ही, कैसा बनाया है? जा हुआ? लीजे? अरे मैंने अपने हाथों से बनाया है, आपके लिए, लीजे लीजे. अच्छी बनी है ना? आपको पता है, मेरी मम्मी को भी मेरे हाथ का खाना बहुत पसंद है. अच्छा सुनिए, कल जो आपको कपड़े पहनने है ना, तो आप निकाल के रख दीजेगा, तो मैं सोने से पहले सब आरन करके रख दूँगा, ठीक है? तो क्या है कल सुबह मुझे अफिस के लिए जल्दी निकलना है तो कहीं देर ना हो जाए? मतलब हम साथ नहीं सुएंगे? साथ में? अरे अभी पुरा किचन का काम बाकी है? वो क्या है सोने से पहले मैं पुरा निकदम प्रसोय से साफ आफ करके फिर सोता हूँ. अब भुषब चोड़िये, आप ये खाना काईए पहले, लीजे, लीजे? अदे लीजे? अधे, लीजे? चलिए मैं किचन साफ करके आता हूँ और किसी चीज की जोरवत पड़ा है तो मुझे आवाज दे दीजेगा, क्योंकि है? खाये. अरे यार, घर से निकलने के चकर में ये कहां फस गई मैं? मैंने तो पती मांगा था, ये पती के रूप में पत्नी जैसा फील क्यों दे रहा है? जै अंबे गवरी मैं जै शामा गवरी निशिदी में तुमको ध्यावत निशिदी में तुमको ध्यावत हरी ब्रह्मा शिवजी जै अंबे गवरी जै अंबे गवरी मैं जै शामा गवरी जै अंबे गवरी निशिदी मेरे घर से भी जादा अजीब है कम से कमा सोने को तो मिलता था जै अच्छा वाप जल्दी उड़िगें चलो जाओ स्नान करके आओ भगवान का दीपक जलाओ उसके बाद हम नाष्टा करेंगे चलो जाओ यहां से जाओ करेंगे वाद बाद है तुम्हें तेयार हो नहीं? तब ही बहु आती फिर हम चलते हैं बहु आजम सच्छंग जा रहे हैं तो तुम भी तयार हो जाना सच्छंग मैं वहां पर तुम्हारे घरवाले भी आने वाले हैं तो मिलना भी हो जाएगा और प्रवचन भी सुन लेंगे पुयाजी आप नाष्ता कर लीजे ने तो फिर देर हो जाएगे मैं सच्छंग के लिए इसी क्या हुआ? मैं देखता हूं पुयाजी क्या हुआ आपको? अचानक उठके आगई नाष्ता भी नहीं कि अमहनीत ने प्यार से बनाया था आपके लिए चुप! कि सब क्या है? तुम मेरे पती हो या पतनी? जब देखो, खाना खालो, किचिन साफ कर देता हूं आपके कपड़े प्रिस कर देता हूं शादी करके आई हूं मैं यहां और तुम मुझे सथसंग मिली जाना चाहते हो अब मैं हनीमून पे जाने की बजायत सथसंग में जाकर प्रावचन सुरूंगी क्या? अब तो बस आपका खयाल रख रहा था मैं कोई ज़रूरत नहीं है मेरा खयाल रखने का जिसचीज का खयाल आपको रखना चाहिए उसका खयाल तो आपसे रखा नहीं जा रहा है अच्छा ठीक है अब आप इतना गुसा मत करिया आप शांत हो ज़िए अब मैं काम करता हूं मैं मैं मुम्मी से कह देता हूं अब की तब यह ठीक नहीं आप सथ नहीं आप आएंगी अपको जो करना है आप करिये अब मेरा दिमाग खराब मत करिये ठीक यह आप शाद हो जाए यह बैढ़ जाए यारा मैं जल्दी सथ सथ देटे लॉता हूं ठीक है क्या सोचाता और क्या हो गया यह झाल आपने म्यूजिक क्यो बंद कर दिया? आपी मुझे आदे गंटे और अरुबिक्स करना था ना यह क्या नाच लगा रखा है भू? और इस तरह के कपड़े पहने तुमने? क्या हुआ? कैसे कपड़े? और माजी से नाच नहीं कहते हैं, इसे अरुबिक्स कहते हैं आप अंगर चलिए, मैं आपसे बात करते हैं मैं समझा देखा मुझे यह क्या कर रहे हो तुम? हटो चाची चाची आप भी ना हाँ, जय कुछ काम था क्या? क्या क्या हमारी मादाजी परशाद वेजी आपके लिए आप लोग आए और बिना परशाद लिए वापस आगे अरे यह सरीता भी ना धन्यवाद कहना उसे चे, मिटा आप तुम जाओ बहुत रात हो गई है ना सभाल के जाए खीके चाची फिर श्याम भया ठीक चली क्या तरीका है? हाँ नई नवेली दुलहन ऐसे कपड़े पहनती अपने ससुराल में क्यों? क्या बुरा है इन कपड़ों में? और वैसे भी आपके हाँ नई नवेली दुलहन को हनीमून की बजाए सत्संग चलने के लिए पूछले का भी रिवास तो नहीं होगा ना जी? और रैसे दिन आप मुझे अरविक्स करने को बिलकुल मन नहीं कर रहा है मैं यहां से चली ही जाती हूँ बेटा समझा बहु को ना समझोना अलग बात होती है और बत्तम इजी करना अलग कर दो मैं बात करतो हूँ क्या अच्य दिन यार ये घर तो मेरे माँ बाप के घर से भी जाद गया गुझरा है मेरा पती पती नहीं घर के ग्रेनी बना हुआ है जब देखो घर के काम करता रहता है और जो बचा हुआ टाइम होता है उसके पूजा बाट, ऐसा लगता है जिसे उस मुझसे शादी तो कर लिया पर उसको पता ही नहीं है कि अपनी बीवी को खुश कैसे रखना है अरे, लोग या मरते हैं कि मुलकापती घर के कामों में हाथ बटाएं, तेरा तो सब बिन्भूले करता है, तुझे तो खुश रहना चाहिए खुश? अरे, काम के साथ साथ उसको ये भी तो पता होना चाहिए कि बीवी को कैसे खुश रखते हैं ऐसा लगते है जैसे उसे कुछ पता ही नहीं है यार, हाँ फस गई हूँ मैं उसे पता नहीं है, पर तुझे तो पता है ना, तु कदम बढ़ा ना, देखना तुरान तेरी बाहों में आ जाएगा काहा चली गई? पूजा जी? पूजा जी? पूजा जी? पूजा जी? पूजा जी? पूजा जी? आप आप अंदर हैं क्या? यह, यह, यह सब क्या है? यह, वैसे अच्छी लग रही हैं काफी पर वो मैं दूद लेकर आथा आपके लिए आप पी जाना तो ठंती हो चाहेगी चलिए अरे पुझा धी यह सब क्या करी हैं? यह सब आपको छोभा नहीं देता है। मतलब बीवी हूँ तुम्हारी में तुम्हारे सथ यह सब नहीं करूंगी तो किसके साथ करूंगी आप किसी के साथ भी नहीं करेंगी तुम्हारे सथ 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 आपके पूजा करना चाहता हूँ आपकी पूजा करना चाहता हूँ पूजा जो कि यह सब आप मुझसे मत करें यह सब नहीं हो पाएगा ची मुझे माफ कर जिये प्रीज मैं यह नहीं कर पोगगग यह क्या देख रहे हम हुप है विम एसी कौंसे प्या सदूरी रहे थी कह जिसको बूजाने के लिए दोएगा सारः लिया जा रहे हरे है अरह अरह आप तो बुरा मानगी हम तो मजाक केर रहे थे हम तो के सुब चनत्न Неुटच है एक सिक्रेट आपका ये ये वाली चलिए कि आपको अबे तो सब कुछ चलता है बहुत बहुत हन्यवाद भाविज आपको अप ये लेचा एक बात बताएं भाविजे आपको हमारे शाम बहे है ना बहुत भोले है है ना धोले नहीं एक नंबर के एडियट है वो पता नहीं ऐसे लो शादी ही क्यों करते हैं क्या ना बाभी जी मुझे लगता है श्याम भाव ने आपके नाम को ना बहुत सीरसिल ले लिया जिन्दगी वरों पूजा करते रहें और शादी के वाद भी वी की सिर्फ पूजा ही कर रहे हैं है ना पर एक बात हमारी समझ में नहीं आई आप जैसे खुले बिचारों की लड़की हैं मॉडन और होड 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 इस संसकारी घर में आप पूरी जिन्दगी कैसे रहेगी वो भी देगी बनकर नहीं रहोंगे मैं मैंने जिन्दी ऐसे जीने के लिए शादी थोड़ी किये नहीं रहेंगे पक्का तो फिर अगरोंगी निकल जाओंगी अच्छा कि अज़ोंगी तो चाता होड जाओंगी एक वोड़ी करें दोछे बनकर मैं आपका करें रहेंगे मैं कि अबाना एक सुआने हैं मैं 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 एक जाओंगी कि जाओ़ी जाओंगी अज़ लूवाता कर दिए पुजा जी, आप जाई इसनान कर लेजे ना, वो काफी देर हो गई है इसलिए नहीं ना हना मुझे अभी, मेरा मन नहीं कर रहा है और नाश्तापन गया क्या, अगर बन गया है तो लगादो ना प्लीज बहु, हमारे घर में बिना स्नान किये और भगवान का तीपक जलाए बिना कोई नाश्ता नहीं करता है, बताया था ना तुम्हें, मुझे इन सब की आदत नहीं है, मेरा जब मन करेगा, जो मन करेगा, मैं वो करूँ ये क्या बक्तमीजी है बहु, हमारे घर के ये उसूल है, और बहु होने के नाते तुम्हें इने मानना पड़ेगा, बहु आपको आज यादा रहे है कि मैं आपकी बहु हूँ, जब सारी रात आपका बेटा आपके पैर दुबाता रहता है, आपके लिए खाना बनाता रहता है, तब आपको याद नहीं यादा कि मैं आपके बहु हूँ बीवी का सुख मुझे मिला नहीं और आपको बहू के सारे सुख चाहिए वाह क्या बोल रही हैं आप आप गलत बात कर रही हैं क्या गलत बोल रही हूं मैं जो मेरे साथ हो रहा है न मैं वही बोल रही हूं और आपको जादा बुरा लग रहा है ना तो आप प्लीज जाकर मेरे लिए नाश्ता लगा दीजें इतनी रात हो गई पता नहीं एसे बिना बताए कहां चली गई इतना भी ध्यान नहीं दे सकता तू बहू की अरे देता तो हूँ अब क्या करो फोन ही नहीं उठा रही है तो अफिस आने के बाद ट्राइ कर रहो हूँ कोई जवाब ही नहीं है पता नहीं आखिरे लड़की चाहती क्या है अब अपनी देर लगा दी आपने आपने ठीक है अरे हां मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ एवेन आज बहुत टाइम बाद मैंने बहुत एंजोई किया और ये सबसर्फ जय की वज़ेस हुआ है अरे जय जी शुक्रिया आपका बॉत बहुत बहुत इतने ताइम बाद पुझा जी को अच्छा फील कराया अपने तो गॉज़ आपका अपसिबल मैं क्याम भी आप फिर हम भी चलते हैं तो अठीक है चलिए आपके तस बच चुके है बभू गड़ी मेरे पास भी है सासुमा और मैं चांती हूँ इतनी राथ को ऐसे कपड़े पहन के किसी पराया मर्ज के साथ उसकी गाड़ी में जिपके बैठके कोई धर पे आता है क्या पराया मर्ज कि अरे वो तो अपके सरिता का बेटा है ना इस हिसाफत अबेरा थे वरुआ अप्रासुमा बहुं मैं बस अरे ममी जी पुझा जी आफ जाई अन्दर जाई मैं बात करना ममी जी पुझा जी थोड़े अलग सोभाव की हम उने सम्धाना पड़े अब क्यों टेंशन लेरे याप जई यह आराम करी मैं समसमाल लूंगा मैं समस्टी रहा है क्या चाहिए तुम सूचना फिर समय तुम सुचना थारात सेर्फ सौने के लिए होती है ना पर कुछ लोग ऐसे भी है जो रात में बाहर मजह लेने जाते हैं मेरे दोस्का मेस्टला और अब बात कर आथा है आप जब से हमारे पॉरोस में आए ने भावी जी रात को टिरेट पीने के पार्न नर्तों में मिलिया हमारे समझ में अभी तरह नहीं आई भावी वो तो आप एकदम होड़ और एकदम मस्त वड़ो हमारे शाम भया को आपको देखे कुछ फिल क्यों नहीं आता है यह तो बहुत कुछ होता है तभी तो दिन रात पूजा करते हैं वह हमारी जैसे आप लुट कर रहे हैं क्या प्लट तो हम कर रहे हैं बाभी और हम और भी बहुत कुछ कर सकते हैं बस अगर आपके इजादत हो ना बस बहुत कि अच्छे घर के लड़के दूसरों की बहुत के साथ यह सब नहीं करते अगर तु सरीता का बेटा नहीं होता ना तो इससे जादा सजा देती तुझे अब निकल जाए आसे और दुबारा कभी दिखना मत समझा तु अब तक लग रहा था तुम बच्ची हो तुम्हारी नादानियों को मैं माफ कर रही थी पर अब नहीं तुझ चल अंदर मेरे साथी लग रहे चुड़ी अरे ममी क्या हुआ ये ना अपनी बीबी से पूछ इतनी कर खो बाहर उस जै के साथ क्या कर रही थी, अरी तो क्या हो गय अगर दो मिनट visit Πाड़ी रही हूं तो मिनट के लिए ये ना मिनट बाहर थी error तो मिनट बाते हो गई अच्छा और सिग्रेट भी यू ही शॉरू हो गई क्यो खुट हाँ मैं उज्जी आप पूजा जी आप ह आवाल, सुन्दो, हमारे खांदान के कुछ उसूल है, आज तक किसी ने ऐसी हरकत ना कभी की है, ना कभी करेगा, समझी तू? शरम, तू? अलो, पुजा जी? अब बाहर ही खड़े रोगे या अंदर भी आओगे? क्या बात है, भावी जी एकदम अचानक से बुलाया अपने, गार में कोई निया गया, अगर एंटी ने देख लिया ना भावी, तुर रात की तरह एक थपड़ खाना पड़ जाएगा उनको कोई नहीं है, तभी तो गुलाया है, और कल की बात जो अधियूर ही रह गई थी, वो भी तो पूरी करनी है क्या बात है, भावी जी, मतलब आप तो एकदम अलाई अवतार में, या आपकी कोई चालतो निया ना, वो पॉंगा अपंड़ी से पीशा चोड़ाने की अरे, येसुग, नाने अपनी लेतिया है, अपनी लेतिया है, अपनी लेतिया मतलब क्या प्पने है, अपनी लेतिया मतलब भावी येसे पाने है, विए कर टी कोईद करते मास है मनलब कर दो कर दो कर दो आज तो बड़ी देर हो गई वेटा, खाना भी बनाना है अभी मुझे अरे माजी मोन बहुत भूग लग लग रही तो जैने खाना ओडर कर लिया बहुत टेस्टी है आई आपने खाये ना मेरे बर्सो की तपस्या को भंग कर दिया तुने हाँ, मेरे घर में मासा हारी खाना लेके आई आपने कभी बताया नहीं कि आपने कभी पूछा ही नहीं ये ना करो गो ना करो आपके बंद कमरे में तो कुछ होता ही नहीं तुम्हें काम करो, मेरी एक तस्वीर बनाओ और उसको अपने कमरे में लगा लो और बिन रात उसकी पूजा कीजिए क्योंकि मैं आपकी बीवी तो हूँ नहीं, बीवी हूँ देवी, तुम घुटता है मेरा इस घर में, परिशान हो गया हूँ मैं और क्या, था, था मैं ऐसी हूँ, और अगर आपको मेरे साथ मही रहना है ना, तो अभी काम करिए एक वकील करिए और मुझे टाइवोज दिला दीजे जाते जाते श्यान की प्रोपर्टी के आधा इसना मेरे नाम करा देना आपको पता है आप क्या बात करिए टाइवोज शेयर ये क्या बोल रही है आप मैं वही बोल रही हूँ जो आपने सुना अगर आपने मुझे तलाव नहीं दिया ना तुम्हें सबको पता दूंगे कि आपका बेटा नामर्द है पहो चिल्लाइए मत आपको नहीं पता क्या तीन महीने हो गए शादी को कभी आपके बेटे में क्या मुझे हाथ लगाया है और जब भी मैं इसको हाथ लगाने की कोशिश करती हूँ और नहीं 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 आप तो मेरी लिए देवी समान हैं मैं बहुत परिशान हो चुकियू इससे तो आप भी पताएए क्या आपका बेटा नामर्द है जै तुमें काम करो एक खाना ले जाओ कल फिरता है वैसे बीने थोड़ा टाइम चाहिए होगा सोचने के लिए जाओखज deze थी घुड़ातम पताश आपका है कि मैं चाओएएएज का बेटाई जैने लिएम बाला टुम झाला बेटाएएँ वैशब लिए चाहिएएएएएब दोचक्स पूजा जी देखे मुझे पता है आपने बाहर जूब कुछ भी काहा है वो सिर्फ गुस्य में काहा है आप कैसे कोई मतलब था नहीं है ना हमने तो शादी किया है अगनी के फेरे लिए आप थोड़ी मुझे छोड़ के चली जाएंगे ऐसे ही मुझे जय पसंद है और मेरे और जय के बीच में सब हो चुका है सब का मतलब तो तुम समझते ही हो गए ना हित्ता शौक क्यों हो रहो तुम यह सब सुनके यह सब तो तुमें समझ ही नहीं आता ना मतलब इक पत्नी को क्या चाहिए तुमको पता ही नहीं है मैं तो तुम्हारे लिए देवी हूँ ना, तो मुझे तो अपने लिए कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा देखो तुम इकताम करो तुक्छा कुछे डाइवोस दे दो वन्ना जिंदी की भर ये नामभर्दी का टैग लेकर घूमोगे और टैग वोस्तो में तुमसे लेकर ही रह्मोगे लिजे, अपने बेटे से इस तलाग के पेपर पर साइन करवा लेना और आप ही अच्छे पढ़ लेना ज्यादा नहीं इसमें उसके हिस्से के आधी प्रॉपर्टी मांगे है जलिमनी और मना करने का सवाल तो बनता ही नहीं है वरना क्या मों दिखाएंगे आप अपने सच्छंग वाले लोगों को जब उन्हें पता चलेगा कि आपके बेटे में तो मवड़ो वाली कोई बात ही नहीं है हलो, हाँ जए नहीं नहीं, अरी नहीं, मैं आ रही हूँ चली अभी मैं जा रही हूँ आज, फिर से मेरा नानुच खाने का मूद कर रहा है और आने से पहले ही ये साइन करवा दीजेगा, मुझे कोई बहाना नहीं चाहिए अर्टों की इजजट करने को कहा था, देवी बना के पूझने को नहीं देख, क्या हुआ, आज वो लड़की हमारे घर और इजजट की धज़िया उड़ाने पे तुलिये ब्लैकमेल कर रही है हमें तो उसे तलाग दे और मूमांगी रकम भी परना वो तेरे भोलेपन और आदर का, ना मर्दगी बता के, समाज में हमें कहीं मूँ दिखाने के लायक नहीं चोड़ेगी बिटा तो मेरे पास दुज़रा कोई उपाय भी तो नहीं है, यही करना पड़ेगा इजद दिया, सम्मान दिया, लेकिन बदले मोँ उस जय के साथ जा क्या रहा है बिटा बहुत बड़ी गलती हो गए इस, बहुत बड़ी मा, मेरे दिल में सिर्फ उसके लिए प्यार था लेकिन उसके लिए तो प्यार का कुछ और ही मतलब था इसने कभी मेरे से प्यार किया ही नहीं उसे सिर्फ अपने परिवार से छुटकारा चाहिए था जो उसे मिल गए जाए के साथ इस हद तक जा जुक है कि वहां से वापस आने का कोई दूसरा रास्ता ही नहीं है क्या कुछ दिखित दिया मान दिया लेकि जिस काम काह मुटका संजिकारी बेटा स etcetera जब कुछ हार जुका कि जिन्देगी में सब कुछ खतम हो चुका माम ने क्या मुझ दिखा हूंगा किसी हो जाए क Wars खने है姓 गच नहीं बचाँ क्पीफ लुष कुछ नहीं बन कर दो कर दो कर दो कर दो को पुजाजी याफ कर दो याफ संबले अपने हो और गिर्रभ नहीं, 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 नहीं. अभाले पुजाजी अपने आपको आपकी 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 सास में देखिली हो नो तो भी तमाश हगडा कर देगी. अजय हटु. अब मुझे कोई परफ नहीं पड़ता है, ना मेरा कोई पती है, ना मेरी कोई सास है. कुछ दिने में मैं प्रीवर्ट बंचाओंगी, और जामन करेगा, वहाँ घूमूंगी, और जो बन करेगा, वहाँ गूमूंगी. और जो बन करेगा, वहाँ गूमूंगी. एक बात बताए पुजाजी, आपकी उस नई जिन्दगे में हमारे ले कोई जगा होगी? आपके साथ होते है, आश मारने वाले होगा? जाची वो पुजाजी थोड़ासा पार ती मैं छोड़ने आगे होगी होगी. अरे शासूमा, केस्यों आप! आदे चले! पीकर आयो? मन करा था तो थोड़ी से पीली. मन पे काबू नहीं है ना तुम्हारा? ओहो, फिल से शुरू मतोना. वैसे भी अब आप मेरी साथ थोड़ी हो. अच्छा यह बताओ, आपके संसकारी बेटे ने उने डाइवर्स पेपल पर साइन किया के नहीं किया? यह बताओ, यह बताओ, यह बताओ. यह बताओ, यह बताओ, यह बताओ, यह बताओ, तेरी बेटे ने साइन क्यों नहीं किया? मेरा बेटा हीरा है हीरा, और हीरे की परक सिर्फ जोहरी को होती है, तुम जैसे लोगों को नहीं. अगर मेरा बेटा तेरी डिवोर्स पेपर को साइन कर देता है, तो वो मुह दिखाने के लायक नहीं रहता. और अगर वो दिखाने के लायक नहीं करता है, तो तु उसे मुह दिखाने के लायक ही नहीं छोड़ेगी, है न? तस बाहर इखी बात कर चुकी हूँ, कहां है वो बुला उसे, वो आकर डाइवोस पेपर पर साइन करे, शाम, शाम, शाम का आओ तुम, बाहर आओ शाम माजी, क्या कर रही रहा हूँ, चुक, एक दम चुक, मुझे मार के, मैं अपने पेटे की जिंदेगी बरबाद उन से बचा लूँगी, और अपनी गल्ती भी सुधार लूँगी, समझी तू? मैं तू पर सुधार नाम, चाम, वूँगा करे बाहर लूँगी, तू रहे हुआगा हूँगी, साइना तू जो च। मुष् यह… मा, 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 इस्टेक, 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 मैंने पहार दिया उसको! बेटा, अभिटा अब कोई मेरे पेटे को उगः नहीं हुचाएगा अब कोई मेरे पेटे को था ही काईगा ज sytuाद से और लिए जिए नहीं हाँ मार्टिया मारटिया मार्टिया करने? मुष्या, जरू रतिपलावा बारिए को. पूजाजी? पूजाजी... पूजाजी? पूजाजी… पूज़, बेटेको नामस नहीं करूए. गलाउत्याव. बिटेको नहीं बिटे. अब गड़ बगपाद झाल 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 झाल